तो जय हिंद बच्चों, इक्वेशन बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं जिनकी प्रैक्टिस करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारी मोल कॉन्सेप्ट से ही रिलेटेड चीज़ें हैं, तो बड़ा ही आसान है चीज़ें, बस आपको थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि जो मैंने फील किया है, ऑब्जर्व किया है, बच्चों को इसमें प्रॉब्लम थोड़ी होती है, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास एक इक्वेशन गिवन रहेगा, ये थर्मल डिकम्पोजिशन का एग्जांपल है। कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम हीट देकर तोड़ते हैं तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में ये कन्वर्ट हो जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये फर्स्ट स्टेप आपका जो होगा क्वेश्चन पढ़ने से भी पहले, इक्वेशन अगर गिवन है तो फटाफट देखिए वो बैलेंस्ड इक्वेशन है या नहीं है, ठीक है ना। कैल्शियम एक है, इधर भी कैल्शियम एक है, ऑक्सीजन तीन है, इधर भी ऑक्सीजन तीन है, एलएचएस और आरएचएस की बात कर रहा हूँ, कार्बन इधर एक है, इधर भी एक है। It is balanced chemical equation, generally balance दिया रहेगा, फिर भी आपको एक बार, ठीक है ना, वंस आपको चेक जरूर करना है, ठीक है। अब देखिए हमसे क्या कहा जाता है, इसमें कहा जाता है calculate the mass of calcium carbonate. सबसे पहले यहाँ पे जो आपको पता होना चाहिए वो पता होना चाहिए यूनिटरी मेथड, यूनिटरी मेथड, ठीक है ना, यूनिटरी मेथड। अब यूनिटरी मेथड कुछ और नहीं है, आप किसी भी चीज की यूनिट का प्राइस निकाल लीजिए, यूनिट की चीजें निकाल लीजिए, फिर जितने का पूछा है उतने से मल्टीप्लाई कर दीजिए। फिर एक एग्जांपल समझाता हूं, मैंने बोला आपके पास 50 पेन कॉस्ट कितना, 50 पेन का कॉस्ट कितना है आपके पास, लेट से टू सेवेंटी रुपीज, एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है ना। तो हमसे आपसे पूछा गया कि बताइए मुझे 27 पेन का कॉस्ट कितना होगा, 27 पेन का कॉस्ट कितना होगा, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले आपको एक पेन का कॉस्ट पता होना चाहिए। तो जब भी यहां से एक पेन का कॉस्ट निकालेंगे, one pen cost, cost is equal to two seventy के नीचे आप हमेशा इस 50 को ले जाएंगे, ठीक है। उसके बाद कितने पेन का पूछा, 27, तो आप इसको 27 पेन का cost, 27 pen cost is equal to निकालकर 27 अपॉन में ये वाला चीज को मल्टीप्लाई कर देंगे 27 से। इसी को हम कहते हैं यूनिटरी मेथड। समझ में आई बात इतनी? तो ये जो यूनिटरी मेथड है, बस वही वाले जो काम है उनको सॉल्व कर लीजिएगा, आपको 27 पेन का कॉस्ट जो है निकल कर आ जाएगा। सेम यही चीज, सेम यही चीज आपको यहाँ पे करना है। अब देखिए यहाँ पे हमसे क्या बोला है, मास ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट निकालना है, मतलब इसका मास निकालना है, ठीक है ना। That must be taken to obtain this much of calcium oxide. तो सबसे पहले फिर से मैं लिख देता हूं इधर, ये हमारा कैल्शियम कार्बोनेट है जो कि कैल्शियम ऑक्साइड के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड हमें दे रहा है। अब हमसे बोला है कि इसका कितना मास लेना पड़ेगा कैल्शियम ऑक्साइड का, सच that, सच दैट ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है वो कितना निकल कर आ जाए, 179.2 ग्राम बन जाए। और कुछ नहीं, पहला कंडीशन आपको बैलेंस देखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अब क्या आता है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक स्टैंडर्ड कंडीशन लिखेंगे। पहला जो मैं आपको बता रहा हूं वो है mass, mass लिख क्यों नहीं पा रहा हूँ यहाँ पे? अच्छा यहाँ पे नहीं लिख सकता क्या? यहाँ पे लिखा मास मास रिलेशन, मतलब यहाँ पे आप सिर्फ मास से रिलेटेड क्वेश्चन जो आप देखने को मिलेगा। अगला हम आपको बताएँगे इसी में ही, इसी वीडियो में मास और वॉल्यूम से रिलेटेड। और एक वॉल्यूम वॉल्यूम वाला याद कीजिए, स्टार्टिंग में हमने आपको पहली वीडियो में सारी चीजें करवा दिया वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशन वाले, ठीक है ना। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए तो मास मास रिलेशन की क्या क्या कहानी है, देखिए सब सारी चीजें आपको मास के टर्म्स में देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हमसे बोला है कि कितना, अब स्टैंडर्ड फॉर्म देखिए, यहाँ पे मैं आपको स्टैंडर्ड एसटीपी की बात कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर की बात कर रहा हूँ। इसमें क्या होता है, मास पता होता है, इसका मास निकालिए आपको 100 ग्राम मिलेगा, ठीक है ना। इसका 40 आपको गिवन होंगे इनके एटॉमिक मासेस, इसका 12, 16, तीन अड़तालीस ऐड कर दीजिए आपको 100 ग्राम देखने को मिलेगा। इसका निकाल लीजिए कैल्शियम का 40 और प्लस में इसका 16, तो 56 ग्राम देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप स्टैंडर्ड कंडीशन से 1 ग्राम का निकालेंगे, स्टैंडर्ड कंडीशन का 1 ग्राम का निकालेंगे। समझ में आ गई इतनी बात, डन है, ठीक है, ओके। अब समझिएगा किस तरीके से रिलेशंस यहाँ पे बनाते हैं। हमारे पास यहाँ पे 170, ये वाला 179.2 ग्राम, देखिए अब स्टैंडर्ड कंडीशन के हिसाब से मैं क्या बोलूँगा पता है, ऐसे करके जब 56 ग्राम कैल्शियम ऑक्साइड था तब कैल्शियम कार्बोनेट कितना चाहिए था, 100 ग्राम चाहिए था। तो यहाँ से मैं निकालूँगा जब 1 ग्राम कैल्शियम ऑक्साइड होगा तो ये कितना चाहिए होगा, ये वाला कैल्शियम कार्बोनेट। उसके बाद फिर जब इतना होगा ये तो ये चीज कितना चाहिए होगा, बस यही वाली चीज। और यहाँ पे कंफ्यूजन होगा आपको, कोई टेंशन नहीं, मैं आपको समझा रहा हूँ कैसे करना है। आप ऐसे लिखेंगे, यहाँ पे आप लिखना है ऐसे आपको 56 gram calcium carbonate, sorry calcium oxide requires, requires, requires कितना, 100 gram, 100 gram of calcium carbonate. बताइए हाँ या नहीं। ये एक स्टैंडर्ड केस होगा जो आपको दिया कभी नहीं होगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ से आपको सबसे पहला काम होगा 1 ग्राम का निकाल लेना। तो आप ऐसे लिखेंगे 1 ग्राम ऐसे रखेंगे, कैल्शियम ऑक्साइड रिक्वायर्स कितना, ये 56 नीचे चला जाएगा, 100 ग्राम डिवाइडेड बाय में 56, समझ में आएगी बात। और ऑफ किसका, कैल्शियम कार्बोनेट। तो 1 ग्राम के, 1 ग्राम जब बनेगा बेसिकली, अ, कैल्शियम ऑक्साइड, तो कैल्शियम कार्बोनेट इतना चाहिए होगा। अब हमें बताना है कि जब ये इतना बन जाएगा तो यहाँ पे ऐसे लिखेंगे 179.2 gram, of, calcium oxide requires how much, तो इससे आप मल्टीप्लाई कर देंगे 100 ग्राम अपॉन में 56 और मल्टीप्लाई में 172.2 और ये आ जाएगा ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना, इस पूरे को सॉल्व करना है बस, समझ में आ रही बात इतनी। इस पूरे को आपको सिर्फ सॉल्व करना है इसको, और जितना भी सॉल्व करके आता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट उतना ही रिक्वायर्ड होगी। समझ में आ गई होगी बात इतनी, डन है, ठीक है। चलिए अब एक और क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पे देखिए बिल्कुल सेम उसी टाइप से है, समझाता हूँ कैसे।
फिर से इक्वेशन गिवन है, हमसे कहा जाता है कैलकुलेट द मास। देखिए ये जो चीज था डिकम्पोजिशन, मतलब रिएक्टेंट में सिर्फ एक ही सिंपल था, तो ये और भी ज्यादा सिंपल क्वेश्चन था। अब लेकिन जब रिएक्टेंट में एक से ज्यादा आ जाते हैं ना, रिएक्टेंट में एक से ज्यादा कंपोनेंट देखने को मिलते हैं, तब और भी ज्यादा बच्चों को प्रॉब्लम होती है, लेकिन आपको नहीं होने देंगे, टेंशन मत लीजिए। किसमें कहा जाता है calculate the mass of hydrochloric acid required to completely neutralise 2.5 gram of sodium hydroxide. तो देखिए इक्वेशन भी गिवन है हमारे पास कि अगर, अगर 2.5 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड होगा तो ये कितना चाहिए होगा, एक्स अमाउंट कितना चाहिए होगा सो सो दैट ये कंप्लीटली न्यूट्रलाइज हो जाए और कुछ नहीं, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप स्टैंडर्ड कंडीशन पे जाएँगे, इनके स्टैंडर्ड कंडीशन देखिए, इसका निकालेंगे तो 40 ग्राम निकलेगा और इसका निकालेंगे तो 36.5 ग्राम निकलेगा, ठीक है, ओके। अब बात आती है किसको कैसे लिखा जाए, तो वही चीज हमें पता करना पड़ेगा यहाँ पे देखकर, समझाता हूं। अब देख लीजिए, अगर मैं ऐसे लिखता हूं कि 40 ग्राम, 40 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड स्टैंडर्ड कंडीशन के हिसाब से देख लीजिए 40 ग्राम और ये कितना 36 पॉइंट रिक्वायर्स, रिक्वायर्स कितना 36.5 ग्राम एचसीएल, बोलिए हाँ या नहीं। तो एक ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड कितना रिक्वायर करेगा, 36.5 डिवाइडेड बाय में 40 ग्राम, बोलिए हाँ या नहीं, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है एचसीएल। अब इसी तरह से जब ये 2.5 ग्राम NaOH होगा, 2.5 ग्राम NaOH होगा, ये वाला 1 ग्राम का निकाल दिया हमने, तो ये कितना आ जाएगा 36.5 अपॉन में 40 और मल्टीप्लाई में 2.5 नहीं आ जाएगा। और इसको सॉल्व करेंगे आपका इतना ग्राम HCl चाहिए होगा जब ये 2.5 ग्राम होगा, ठीक है। इस तरह से पता करेंगे। हो गया ये क्वेश्चन खत्म, बात डन। आ रही है, समझ में आ रही है ना बात। तो अगला है आपके पास, ये जो ये जो क्वेश्चंस थे वो मास मास रिलेशन वाले थे। अब जो नीचे वाले दो क्वेश्चन मैंने एग्जांपल लिए हैं वो मास वॉल्यूम वाले रिलेशन है। तो स्टैंडर्ड के कंडीशन पे एसटीपी पे वॉल्यूम आपको 22.4 लीटर हमने आपको लास्ट वाली वीडियो में ही सारी चीजें क्लियर करवा दी हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको समझाता हूँ कैसे क्या करना है। देखिए इसमें कहा जाता है हमसे कि calculate the volume of hydrogen, hydrogen का वॉल्यूम निकालना है, gas liberated on heating 6 gram of magnesium with excess hydrochloric acid, ठीक है। अब हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक्सेस है, ये वाला एक्सेस कई बार आपको, कई बार नहीं हमेशा ही आपके टेंथ क्लास के लेवल पे की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आपके पास ऑलरेडी पता होंगे कि कौन सा लिमिटिंग होंगे कौन सा एक्सेस होंगे। कहने का मतलब ये है, अच्छा यहाँ पे ध्यान रखिएगा बैलेंस केमिकल इक्वेशन गिवन है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, आपको चेक करना जरूर रहता है एक बार, ये बैलेंस्ड है। तो ये वाला एक लिमिटिंग रहता है हमेशा। लिमिटिंग रिएजेंट जो होगा, लिमिटिंग रिएक्टेंट में हमेशा दो चीज होंगे, एक एक्सेस में एक लिमिटिंग में। तो जो लिमिटिंग में होगा ना वही डिसाइड करेगा कि प्रोडक्ट कितना बनेगा। तो मैं ये भी ले सकता था स्टैंडर्ड में और ये भी ले सकता था, मैं लूँगा भी मैग्नीशियम क्योंकि ये लिमिटिंग में है, क्योंकि इन्होंने बोल दिया विथ एक्सेस हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो ये एक्सेस होगा, ठीक है ना। तो अभी स्टैंडर्ड केस बनाओ भाई, ये कितना है मैग्नीशियम, बारह दूना चौबीस ग्राम होता है, और ये वाला एसटीपी पे कितना होता है 22.4, क्योंकि हमें वॉल्यूम चाहिए तो इसको वॉल्यूम के टर्म में लेना है, जिसका निकालना है ना उसको आपको वॉल्यूम के टर्म में लेना है, ठीक है ना। और कितना ग्राम मैग्नीशियम होना चाहिए, 6 ग्राम। तो यहाँ से स्टैंडर्ड कंडीशन लेकर 1 ग्राम का निकालूँगा, फिर बाद में मैं 6 से मल्टीप्लाई कर दूँगा और हमारा काम जो है बन जाएगा। तो ऐसे लिखूँगा यहाँ पे 24 ग्राम मैग्नीशियम प्रोड्यूसेस, प्रोड्यूसेस कितना, प्रोड्यूसेस स्टैंडर्ड कंडीशन के हिसाब से 22.4 लीटर वॉल्यूम हाइड्रोजन, ऐसे कर लेता हूं। तो यहां से ये लिखूंगा 1 ग्राम मैग्नीशियम प्रोड्यूसेस 22.4 डिवाइडेड बाय में 24 लीटर कितना, क्या हाइड्रोजन। अगला कितने ग्राम से पता करना है, 6 ग्राम मैग्नीशियम से। 6 ग्राम मैग्नीशियम प्रोड्यूसेस 22.4 अपॉन में 24 मल्टीप्लाई 6 लीटर ऑफ हाइड्रोजन। खत्म बात। इसको सॉल्व कीजिए, मौज लीजिए। समझ में आ गई होगी बात मेरे हिसाब से, डन है। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, समझ में आ जाएगा धीरे धीरे। अब इसमें हमसे कहा जाता है how many litres of oxygen are required to completely burn this much. देखिए जो कंप्लीटली बर्न होता है वो हमेशा लिमिटिंग होगा क्योंकि वो खत्म हो जाएगा और एक्सेस में जो होगा वो बचा रहेगा। तो कंप्लीटली बर्न प्रोपेन 2.75 ग्राम प्रोपेन, तो ये वाला लिमिटिंग हो गया और ये वाला एक्सेस हो गया, बहुत ज्यादा अमाउंट में हो गया, ठीक है ना। तो हमसे ये, यही वाला पूछा है कि कितना ऑक्सीजन जलेगा, सारा तो जलेगा नहीं, तो ध्यान रखिएगा ये वाला कंप्लीटली बर्न हो जाता है और ये वाला बहुत ज्यादा एक्सेस में है। तो कंप्लीटली के लिए ये कितना चाहिए होगा वो हमें पता करना है, कितना ऑक्सीजन चाहिए होगा। तो पहले स्टैंडर्ड कंडीशन निकालो, स्टैंडर्ड कंडीशन निकालेंगे बारह तिया छत्तीस, ये प्रोपेन है, ठीक है ना, बारह तिया छत्तीस और प्लस में आठ कितना हो गया forty four gram, forty four gram. यहाँ निकालिए सोलह, सोलह पच्चीस अस्सी है ना, सोलह पच्चीस अस्सी होगा ना, हाँ सोलह पच्चीस अस्सी ग्राम। लेकिन हमें लीटर निकालना है ना, तो इसको मैं ग्राम में नहीं लूंगा, इसका मैं किस में लूंगा, यस वॉल्यूम में लूंगा। तो वैसे स्टैंडर्ड का ऑक्सीजन कितना होता है 22.4, लेकिन ये 5 मोल है तो 5 से। यहाँ पे ध्यान समझिएगा हाइड्रोजन कितना था, अगर आप रिएक्शन में देखें तो हाइड्रोजन सिर्फ एक ही था, तो मैंने एक से मल्टीप्लाई करा 22.4 ही रहेगा। लेकिन अगर कोई, अ, मोल्स में ज्यादा कम ज्यादा होंगे, इसीलिए बैलेंसिंग की जरूरत होती है, ध्यान रखिएगा, इसीलिए बैलेंसिंग की जरूरत होती है, वरना आपका आंसर गलत आएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो बैलेंसिंग सबसे पहले, उसके बाद इसको 5 से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे हिसाब से बाईस पचे एक सौ दस, चार पचे बीस, एक सौ बारह लीटर आ जाएगा, एक सौ बारह लीटर आ जाएगा, ठीक है, इतनी बात, ओके ग्रेट। अब देखिए बड़ा ही आसान सा काम हो जाएगा, स्टैंडर्ड केस के हिसाब से निकालेंगे, यहाँ पे ऐसे लिखेंगे 44 ग्राम सी थ्री एच एट बोले तो प्रोपेन रिक्वायर्स, एल एच ए से पहले होंगे तो रिक्वायर्स वर्ड का यूज कर लेना, उनको जरूरत होती है। रिक्वायर्स कितना, 112 लीटर ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। तो एक ग्राम, एक ग्राम सी एच थ्री रिक्वायर्स कितना करेगा, 112 लीटर डिवाइडेड बाय में 44 ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। अच्छा तो अब कितने से पता करना है, 2.75, तो 2.75, ठीक है भाई समझ गए, 2.75 ग्राम ऑफ, प्रोपेन कितना रिक्वायर करेगा? 112 अपॉन में 44 मल्टीप्लाई में 2.75 लीटर ऑफ ऑक्सीजन। बस इसको आप सॉल्व कीजिए और मौज लीजिए। तो कुछ इस टाइप के आपके पास इक्वेशन बेस्ड जो क्वेश्चंस है वो इन्वॉल्व होते हैं। नो डाउट आपके अभी बहुत ज़्यादा मैंने न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस नहीं करवाया है यहाँ पे। अगर आपको ऐसा फील होता है कि हाँ भाई और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, और भी ज़्यादा हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा अच्छे से, और भी ज़्यादा बहुत बेहतर तरीके से समझना है, तो नो डाउट और भी न्यूमेरिकल्स की हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है ना, और भी न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो अगर आपको नीड होती है तो प्लीज़ बताइएगा कमेंट करके, और भी न्यूमेरिकल्स की वीडियो अपलोड कर दूंगा। और फिर भी अगर समझ में नहीं आता, इधर उधर सारे चैनल आपने छान मारे, तो आपके लिए है ऑनलाइन पर्सनल क्लास। यस, आप ऑनलाइन मेरे से क्लास ले सकते हैं, जिसमें वन ऑन वन क्लास आपसे ली जाएगी, जहां पे हम आपको पढ़ाएंगे बिल्कुल हंसते खेलते एकदम मस्त तरीके से हर एक कंसेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करते हुए, ठीक है। और वहाँ पे नो डाउट ये जो क्लास होंगे आपके लिए वो पेड होने वाले हैं, क्योंकि भैया एक घंटा देंगे तो हमारा भी तो कुछ बनता है, समझ रहे हो ना, तो ध्यान रखेगा। और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, 7428525669 पे आपको मैसेज कर देना है, आपको सारी डिटेल मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, और अगर ऐसा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही अगर आप इस चैनल पे एक नए स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।